ICC और PCB ने मिलकर बजट किया कन्फर्म हाइब्रिड मॉडल में होगी अब चेम्पिन्स ट्रोफी 2025 नमस्क्रा दोस्तों स्पोर्ट चेरी देख रहे हैं आप मेरा नाम है रितिन भारतु आज खबर आचुकी है दोस्तों बजट भी आचुका है PCB और ICC ने मिलकर बजट बना लिया है चेम्पिन्स ट्रोफी 2025 को लेकर अब हाइब्रिड मॉडल में होने वाली है चेम्पिन्स ट्रोफी या बाहर होने वाली है चेम्पिन्स ट्रोफी वो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में लेकिन बड़ी बात ये है कि ICC और पाकिस्टान क्रिकेट बोर्ड ने मिलकर बजट तेह कर लिया है चेंपिन्स ट्रोफी दोहजर पच्चिस का रिपोर्ट आपको बताते हैं उसके बाद बताएंगे आपको ये बात क्या हाइबर्ड मॉडल होने वाला है या पाकिस्तान में होने वाली है चेंपिन्स ट्रोफी इंडिया का क्या रोल रहने वाला है इसमें या फिर पूरा ही टॉर्नमेंट पाकिस्तान से बाहर हो जाएग the approval for the Champions Trophy budget was given on the last day of the ICC meeting the budget for the Champions Trophy has been prepared by PCB and ICC Chairman PCB Mohsin Nakhvi participated in the ICC meeting आपको पता है कि 19 से लेके 22 तारिक तक AGM चल रही है Annual General Meeting कोलंबो में और यह budget जो है वो meeting के आखरी दिन प्रपोस किया गया जो कि PCB और ICC ने मिलकर बनाया है जिसको approve कर दिया गया है ICC के दोरा अब अगर budget approve हो गया है दोस्तों तो यहां पर दो चीज़े है अगर PCB और ICC ने budget approve कर दिया है या तो Champions Trophy पाकिस्तान में हो रही है और अगर Champions Trophy पाकिस्तान में नहीं हो रही इंडिया की वज़ा से तो या फिर Champions Trophy hybrid model या फिर पाकिस्तान से बाहर हो रही है hybrid model अगर हो रहा है तो उसलिए पाकिस्तान और ICC को नुकसान होगा उससे क्योंकि अगर hybrid model होता है तो ICC को पैसे जादा खर्च करने पड़ेंगे लेकिन अगर बाहर हो जाती है Champions Trophy तो उसमें अलग से budget जो है वो दिया जाएगा बट यहाँ पर पूरा overall budget जो है वो तैयार कर लिया गया है लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही है कि budget की तो news जो है वो आगई है दोस्तों कि budget confirm हो गया है budget बता दिया है PCB और ICC से ने मिल कर लेकिन अभी तक यह confirm नहीं हुआ है इस meeting के बावजूद भी क्या Champions Trophy hybrid model में होगी या पाकिस्तान में होगी इंडिया का क्या रोल है क्या Champions Trophy PCB या यू कहें पाकिस्तान से बाहर हो जाएगी यानि कि hosting राइट पाकिस्तान के पास रहेंगे और पूरी Champions Trophy शिलंका या UAE में होगी यह बात अभी तक confirm नहीं है hybrid model अगर होता है तो पाकिस्तान को उससे एक तरीके से फाइदा ही है क्योंकि tournament की मेजबानी पाकिस्तान में भी होगी लेकिन अगर hybrid model नहीं होता है चेंपिन स्टोफी बूरी ही पूरी बाहर हो जाती है शिफ्ट हो जाती है अब आप लोग भी comment section में अपनी राइज जरूर रखेगा हमें बताइएगा आपके मताबिक क्या होने वाला है चेंपिन स्टोफी का हाल क्या चेंपिन स्टोफी hybrid model में होगी पाकिस्तान में होगी या पूरा tournament जो है वो shift हो जाएगा UAE या शिलंका में और क्या इंडिया जाएगा क्योंकि अगर budget बन गया है तो कहीं न कहीं हामी BCCI ने भी भरी होगी तो हमें जरूर बताएगा comment section में आपकी क्या राए है साथी साथ वीडियो पसंद आए like कीजिएगा, share कीजिएगा, subscribe कीजिएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही, जय हिंद, जय भारत